यूपी में जब से नगर निकाय चुनाव की डेट का ऐलान हुआ है, तब से कर्नाटक के साथ यूपी की राजनीति भी गरमाने लगी है। यूपी में दो चरणों में चुनाव होंगे। चार मई को पहले और दूसरे चरण की वोटिंग ग्यारह मई को होगी, जबकि तेरह मई को नतीजे आएंगे। चुनाव के चलते यूपी में एक बार फिर से सपा और बीजेपी दमखम दिखाने में लगी हुई है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव विधानसभा चुनाव की तरह ही निकाय चुनाव पर भी फोकस बनाए हुए हैं, लेकिन इस बार ऐसा लगता है कि उनके अपने ही उनको झटका देने के फिराक में हैं। दरअसल मामला ये है कि समाजवादी पार्टी का गढ़ कहे जाने वाले Etawah जनपद में नगरपालिका और नगर पंचायतों की छह सीटें हैं। जैसे ही यहां सपा ने प्रत्याशियों की सूची जारी की, वैसे ही सपा को लगातार कई झटके लगने शुरू हो गए। अध्यक्ष पद की आस लगाए पुराने कार्यकर्ताओं की नाराजगी खुलकर सामने आने लगी है। ये नाराजगी इतनी बड़ी थी कि उन्होंने पार्टी तक छोड़ने का ऐलान कर दिया। भरथना नगर पालिका अध्यक्ष के लिए सालों से तैयारी कर रहे वरिष्ठ नेता मनोज पोरवाल ने सपा को नमस्कार कर दिया और बसपा में शामिल होकर चुनाव का ऐलान कर दिया। शहर Etawah में नगर पालिका परिषद का चुनाव हॉट चुनाव माना जाता है। सपा ने यहां पर इदरीस अंसारी की पुत्रवधू को अध्यक्ष पद के लिए टिकट दिया है, तो लंबे समय से टिकट की आस लगाए पूर्व चेयरमैन और वरिष्ठ सपा नेता जहीर अहमद अंसारी ने भी पार्टी को अलविदा कह दिया है। अभी उन्होंने ये नहीं बताया है कि कहां जाना है, लेकिन पार्टी में बगावत अब साफ दिखने लगी है। सपा की बगावत यहीं खत्म नहीं हुई। भरथना नगर पालिका में विपिन यादव भी अध्यक्ष पद के लिए टिकट मांग रहे थे, लेकिन उन्हें भी टिकट नहीं मिला तो उन्होंने भी पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया। विपिन यादव शिवपाल सिंह यादव के करीबी बताए जाते हैं। दूसरे दौर में Etawah में होने वाले नगरपालिका और नगर पंचायत चुनाव जो बगावत सामने आ रही है, उससे ये साफ है कि यहाँ पर सपा का समीकरण गड़बड़ा सकता है। इससे पहले एक और कद्दावर नेता कुलदीप गुप्ता, यानी जिनका नाम संटू भी है, जो नगरपालिका Etawah के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं, वो भी विधानसभा चुनाव में टिकट न मिलने से पार्टी से अलग हो गए थे और बी एस पी से चुनाव लड़कर सपा कैंडिडेट को हरवा दिया था। कुलदीप गुप्ता को इस बार भी उम्मीद थी कि पार्टी में वापस किया जाएगा और अध्यक्ष पद का चुनाव लड़वाया जाएगा, लेकिन सपा ने जिस तरह से दूसरे प्रत्याशी को टिकट दे दिया है और एक साथ इतने बगावती सामने आ रहे हैं, ये सपा के लिए बहुत बड़े खतरे की घंटी है। नगरपालिका और नगर पंचायत के इस चुनाव में सपा के गढ़ में ये बगावत कहीं न कहीं सपा के समीकरणों को खराब करने का काम जरूर कर सकती है। आपको बता दें कि यूपी की सात सौ साठ नगर निकायों में नगर निगम के मेयर, नगरपालिका, नगर पंचायत के अध्यक्ष और पार्षद के लिए पिछले साल दिसंबर में ही चुनाव कराए जाने की तैयारी थी। राज्य सरकार ने निकाय चुनाव के लिए सीटों का आरक्षण भी जारी कर दिया, लेकिन आरक्षण को लेकर मामला हाईकोर्ट में चला गया।
हाईकोर्ट ने बगैर ओबीसी आरक्षण के ही तत्काल चुनाव कराने का आदेश दिया तो यूपी सरकार इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर यूपी सरकार ने रिटायर्ड जज राम अवतार सिंह की अध्यक्षता में पांच सदस्यीय ओबीसी आयोग का गठन किया। इसने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी और कोर्ट ने भी स्वीकार कर ली। इसी के बाद चुनाव आयोग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी। जिस तरीके से सपा में बगावती तेवर कार्यकर्ता अपनाए हुए हैं, उसे देखते हुए ये कहा जा सकता है कि इस बार सपा अपनों के बीच में ही बुरी तरीके से फंसती जा रही है। ये आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा कि क्या जनता सपा में भरोसा कर पाएगी या नहीं।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले, एक Amar Ujala कर चले।